हेलो फ्रेंड्स, आज हम जिस विषय पर चर्चा करेंगे वह है वित्तीय प्रशासन के अंतर्गत budget का बदलता स्वरूप। वित्तीय की अगर हम बात करें तो यह प्रशासन का एक महत्वपूर्ण अंग होता है और प्रशासनिक कार्यों को संपन्न करने के लिए वित्त की आवश्यकता होती है। सरकार के द्वारा जो भी नीतियाँ बनाई जाती हैं, जो भी योजनाएँ बना बनाई जाती हैं, उनको लागू करने के लिए भी वित्त की आवश्यकता होती है और उसी के साथ साथ जो अर्थव्यवस्था के विकास के साधन की हम बात करें तो यह भी वित्त के ऊपर ही निर्भर करता है। राष्ट्र की आर्थिक अगर नीतियों के संचालन की हम बात करें या आर्थिक कार्यक्रम जो हैं उनके संचालन की बात करें तो वहाँ भी वित्त की आवश्यकता होती है और सरकार के द्वारा जो भी नीतियाँ या आर्थिक परिस्थितियाँ होती हैं वह भी इसी वित्त के माध्यम से परिलक्षित या प्रतिबिंबित होती हैं। सरकार के द्वारा इन्हीं नीतियों को और इन्हीं कार्यक्रम को या जो भी एक आर्थिक दिशा प्रदान करनी है उसके लिए budget का निर्माण किया जाता है। और ये जो budget है, यह budget अगर हम कहें कि जो सरकार के आय और व्यय होता है उसका एक लेखा जोखा होता है या उसका एक विवरण होता है। इसको लीनाय ब्यूलियो के द्वारा जो स्पष्ट किया गया, उन्होंने कहा कि budget एक निश्चित अवधि के अंतर्गत जो प्राप्तियाँ हैं तथा खर्चे हैं उनका एक विवरण है। सरकार के पास आने जो निश्चित अवधि या जो आने वाला वर्ष होता है जिसके लिए budget तैयार किया जाता है, तो उसमें कौन-कौन से जो खर्चे हैं वो रहेंगे और किन-किन मदों से सरकार को आय प्राप्त होगी उनका विवरण इस निश्चित अवधि के लिए किया जाता है। परंतु यदि budget को हम, यह केवल आय व्यय का लेखा मात्र ही नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे आ, सरकार की हम कहें कार्य बढ़ रहे हैं, उनका जो कार्य क्षेत्र है उसमें विस्तार हो रहा है, वह विस्तृत हो रहा है, उसमें बहुत सारी कल्याणकारी योजनाएँ जुड़ती जा रही हैं, तो वहीं पर जो budget है उसका अर्थ भी व्यापक रूप लेता जा रहा है। अगर हम व्यापक रूप की इसकी बात करें तो जी गीज ने इसके संदर्भों में कहा था कि जो budget है, budget संपूर्ण सरकारी प्राप्तियों तथा खर्चों का एक पूर्वानुमान तथा अनुमान है और कुछ प्राप्तियों का संग्रह करने तथा कुछ को खर्च करने का एक आदेश अथवा प्राधिकरण है कि इसके अंतर्गत जो सरकार है उन सरकारों की जो प्राप्तियाँ हैं, उनका जो अनुमान है, उनके जो खर्च हैं उसको है, और उसी के साथ साथ किस प्रकार से उसे कानूनी वैधता मिलेगी, इसके भी उन्होंने इसके ऊपर बात की है। budget वर्तमान में केवल आय व्यय का लेखा नहीं बल्कि ये सरकार की नीति को दर्शाता है। आर्थिक क्षेत्र में सरकार को कौन-कौन से लक्ष्य प्राप्त करने हैं ये उनको भी प्रतिबिंबित करता है और उसी के साथ-साथ जनता के विकास के लिए सरकार को जो कार्यक्रम चलाने हैं, जिन नीतियों को जनता तक पहुंचाना है, उसका भी एक खाका इस budget के माध्यम से उसको प्राप्त करने का लक्ष्य रखा जाता है। अगर हम budget के स्वरूपों की बात करें तो समय और परिस्थिति के अनुसार इसमें परिवर्तन होता रहा है। 18वीं और 19वीं सदी से जब से हम budget के स्वरूप देखते हैं तो जो इसमें budget का परंपरागत स्वरूप है, जिसे हम लाइन आइटम budget के नाम से जानते हैं, यह वह स्वरूप है जो 18वीं एवं 19वीं शताब्दी में पॉपुलर रहा था या इसी आधार पर budget का निर्माण किया जाता था। ये जो budget का निर्माण था या जो लाइन आइटम budget था, जिसे परंपरागत budget भी हम कहते हैं, इसका जो प्रमुख उद्देश्य होता था वह होता था कि जो सार्वजनिक व्यय है उस सार्वजनिक व्यय को उसी तरीके से खर्च किया जाए या उन्हीं को जो budget है उन्हीं वस्तुओं के ऊपर, उन्हीं मदों के ऊपर खर्च किया जाए जिसके लिए कि उसे स्वीकृति मिली है। अर्थात इन लाइन budget के माध्यम से व्यय के ऊपर कठोर नियंत्रण होता था। अर्थात जिन मदों के लिए जो budget है वह स्वीकृत किया गया है, उन स्वीकृत मदों के ऊपर ही वह खर्च होना चाहिए। और अगर इसके लिए जो है जो व्यवस्थापिका होती थी, व्यवस्थापिका के द्वारा उसके लिए स्वीकृति प्रदान की जाती थी और यहाँ पर जो budget को स्वीकृति मिलती थी उसे किसी दूसरे मद पर खर्च नहीं किया जा सकता था। अगर मैं यहाँ पर उदाहरण के लिए कहूँ कि अगर एक विभाग को कंप्यूटर खरीदने के लिए बद, budget स्वीकृत हुआ है तो उसमें वो कंप्यूटर ही खरीदा जाएगा, ना कि उसमें फर्नीचर, क्योंकि इस प्रकार के budget हस्तांतरण की व्यवस्था उस लाइन आइटम जो budget है, जो परंपरागत budget है, वहाँ पर नहीं होती थी और उसी वर्ग के अंदर वो जो खर्च है किया जा सकता था। तो इस आधार पर जो परंपरागत budget है वहाँ पर व्यय के ऊपर व्यवस्थापिका का एक कड़ा नियंत्रण बना रहता था। लेकिन इससे एक और जो फायदा था वो ये था कि जो budget जिस आइटम के लिए निर्धारित किया जाता था उसमें नियंत्रण का एक श्रेष्ठ रूप था। अर्थात जो उद्देश्य रखा जाता था उस उद्देश्य की प्राप्ति इसके माध्यम से इस प्रकार से संभव होती थी कि जहाँ पर इसमें जो वेस्टेज है उसके बचा जा सकता था, वहीं जहाँ पर budget है वो कहीं दो जगह या दूसरी जगह नहीं ले जाया जा सकता था। तो इसलिए बहुत स्पेसिफिक चीज़ें होती थी और उन्हीं के माध्यम से जो budget है उसको हम कहें खर्च किया जाता था। जैसे जैसे परिवर्तन आया और अगर हम कहें बीसवीं शताब्दी में एक जो budget का स्वरूप है जो देखने को मिलता है वह है performance budgeting, अर्थात इसे कार्य निष्पादन budget कहा जाता है। और कार्य निष्पादन budget का अगर हम बात करें तो यह 1930 में जब वैश्विक मंदी है उसके पश्चात इसका आरंभ हुआ है। और ये जो budget है इसे जो कहा, कहा जाता था कि ये फंक्शनल और एक्टिविटी budget भी इसे कहा जा सकता कहा जाता है, चूँकि इसमें फंक्शंस के ऊपर और एक्टिविटी के ऊपर बहुत अधिक जोर दिया जाता है। इसका जो आरंभ है वह संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ था और इसी के साथ साथ जो उसका आरंभ था वहाँ पर जो इस शब्द को अगर हम कहें जो प्रयोग में लाया गया था वहाँ अमेरिका से होते हुए वहाँ पर जो हुअर कमीशन था उसके द्वारा 1949 में performance budgeting के हम कहें कि रिकमेंड किया गया था सरकार को कि इस प्रकार के budget का प्रयोग किया जाना चाहिए। और वहाँ पर जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने 1950 में इस budget को संयुक्त राज्य अमेरिका में लागू किया गया था। performance budgeting में जो मेन चीज़ है उसमें है कि कार्यक्रम को के अनुसार जो व्यय है उसको प्रस्तुत किया जाता है। अर्थात यहाँ पर जो कार्यक्रम है, जो प्रोग्राम की हम बात करें और जो क्रियाएँ हैं उनके संदर्भों में budget का निर्माण किया जाता है। कौन-कौन से कार्य सरकार को करने हैं, कौन-कौन से क्रियाएँ सरकार के द्वारा निष्पादित की जानी हैं, तो उन संदर्भों में budget का निर्माण किया जाता है। और यहाँ पर परंपरागत budget जो हमने अभी लाइन आइटम budget की बात की थी, यहाँ पर ये अंतर हो जाता है कि जहाँ पर वहाँ पर budget के व्यय पर अधिक बल दिया जाता था कि व्यय के ऊपर नियंत्रण बना रहे, तो यहाँ पर प्रबंधन पर अधिक बल दिया जाता है परफॉर्मेंस में। अर्थात जो कार्यक्रम सरकार के द्वारा चलाए जा रहे हैं, जो क्रियाएं चलाई जा रही हैं, उनको परफॉर्मेंस के आधार पर, उनके कार्य निष्पादन के आधार पर उनका मूल्यांकन किया जाता है और उसी के आधार पर budget का निर्माण किया जाता है। तो यहाँ पे जो है पर्पस ऑफ एक्सपेंडिचर है वो है मैनेजमेंट किस तरीके से जो कार्यक्रम है, जो योजनाएं हैं उनका आ, हम कहें बनाना, संपादित करना, वो यहाँ पर महत्वपूर्ण रहता है। और इसलिए जो यहाँ पर लेन देन का अगर हम वर्गीकरण कहें तो वो कार्यगत होता है कि जिस हिसाब से मदों का निर्धारण किया जाता है वो कार्यगत होते हैं और इसलिए यहाँ पर जो इनपुट और आउटपुट है उन दोनों के मध्य गहरा संबंध पाया जाता है कि किस व्यय पर कितना इनपुट लगा है, कितना उसमें खर्च आया है और उस कार्यक्रम की क्या उपलब्धियाँ रही हैं, उसका उपलब्धियों का मूल्यांकन किया जाता है, परफॉर्मेंस का मूल्यांकन किया जाता है। तो इसलिए अगर हम यहाँ विभाग की बात करें कि किस प्रकार से यहाँ पर लेन देन होता है, तो वर्ग की अगर हम बात करें तो फॉर एग्जांपल है कि अगर हमें शिक्षा की बात करनी है तो शिक्षा के के ऊपर जितना खर्च किया जाना है उसका अनुमान लगाया जाता है और उस शिक्षा को फिर उस कार्यक्रम के अनुसार वर्गीकृत किया जाता है कि हायर एजुकेशन के ऊपर कितना होगा, माध्यमिक शिक्षा के ऊपर कितना होगा, प्राइमरी एजुकेशन के ऊपर कितना होगा। तो इस प्रकार से जो इस कार्य निष्पादन budget के अनुसार कार्यक्रम होता है उसमें वर्गीकरण जो है वो क्रियाओं के आधार पर, जो कार्यक्रम है उनके आधार पर किया जाता है। budget का जो एक और स्वरूप है जिसे हम पीपीबीएस के नाम से भी जानते हैं, planning, programming and budgetary system की जब हम बात करते हैं तो वो इस दृष्टिकोण से यहाँ पर महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पर जो महत्व दिया जाता है वह है कि जो uh, कार्यक्रम है उसका जो आयोजन है, अगर हम कहें कि budget में योजना को महत्व दिया जाता है कि योजनाओं का निर्माण किस प्रकार से किया जाए, क्योंकि जब योजनाओं का निर्माण होगा तो निश्चित रूप से जब उनका क्रियान्वयन होगा तो उसी के आधार को या उसको आधार बनाकर ही budget का क्रियान्वयन किया जाता है। और यहाँ पे जो भी नीति निर्धारण होता है उस नीति निर्धारण को बहुत विवेकपूर्ण तरीके से किया जाता है कि जो भी नीतियाँ बनाई जाएं, जो भी budget के संदर्भ में सरकार की नीतियाँ होंगी वो बहुत विवेकपूर्ण होंगी। तो इसलिए यहाँ पर जो योजना है उस योजना के ऊपर फोकस किया जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में अगर हम देखें तो वहाँ पर इसमें जो स्वीकार किया गया था, वहाँ पर जो आरंभ किया गया था 1965 में ये पीपीबीएस का आरंभ किया गया था और कुछ सालों तक ये अमेरिका में इसी आधार पर budget बनाए जाते रहे थे, लेकिन 1971 के बाद इस प्रकार के budget का निर्माण नहीं किया जाता रहा है। budget का जो अगला स्वरूप है वह है zero base budgeting, अर्थात शून्य आधारित budget. ये जो budget का स्वरूप है इसमें इस बात पर बल दिया जाता है कि जो budget आरंभ होगा वह शून्य से आरंभ होगा, उसके पूर्व में किस प्रकार के कार्यक्रम हैं, कितना उस पर धन खर्च किया गया था, कितनी उस कार्यक्रम की उपलब्धियां हैं, क्या उसका मूल्यांकन है, उससे अलग होकर यह वहाँ जीरो से आरंभ करता है। और अगर हम कहें संगठन के लिए जो शून्य पर आधारित दृष्टिकोण है ये उस पर बल देता है।
Zero base budgeting के अगर हम शुरुआत की बात करें तो इसका जो आरंभ है वह संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ था और इस टर्म को जो अगर प्रारंभ में यूज़ किया गया था, जो पीटर एफिर थे उनके द्वारा इस प्रकार के शब्द का प्रयोग किया गया था। वहीं से अगर हम कहें वो स्वयं जो थे पीटर एफ एफिर जो थे वो खुद एक मैनेजर थे इंडस्ट्री में, इसलिए उन्होंने उसको दृष्टिगत रखते हुए अपने अनुभव के आधार पर इस ज़ीरो बेस budgeting को विकसित किया था। जो USA में थे वहाँ पर जब इसकी शुरुआत हुई थी तो 1972 में हुई थी और सबसे पहले जो जॉर्जिया का budget था उसको zero base budgeting के आधार पर तैयार किया गया था और उसके पश्चात जब 1979 में संयुक्त राज्य अमेरिका में जो संघीय budget तैयार हुआ था उस संघीय budget को इस zero base budgeting के आधार पर तैयार किया गया था। और अगर हम देखें तो वहाँ पर जो इसके जिन आधारों पर इस ज़ीरो बेस budget के जो सिद्धांत हैं उसका पालन करते हुए उसे तैयार किया गया था, क्योंकि जो zero base budgeting जिन बातों पर बल देता है वहाँ पर महत्वपूर्ण है कि इसमें जो कम प्रायोरिटी के जो प्रोग्राम होते हैं जहाँ पर वो कम हो जाते हैं या उनकी छटनी हो जाती है, वहीं पर कार्यक्रमों की प्रभावशीलता में वृद्धि होती है। जिन कार्यक्रमों को आरंभ किया जाता है budget के साथ में तो वो ज़्यादा प्रभावी तरीके से लागू होते हैं, क्योंकि उसका जो आधार होता है वह है वहाँ पर बिल्कुल नए सिरे से आरंभ है और इसलिए जो है उनको यहाँ से नए तरीके से आरंभ किया जाता है। जो आ, दूसरा एक महत्वपूर्ण है कि जो हाई इम्पैक्ट प्रोग्राम है उनको अधिक अगर हम कहें अधिक रूप से उन्हें लागू किया जाता है कि किस प्रकार से उनको अधिकतम इम्पैक्ट हो सकता है, तो इस प्रकार के कार्यक्रमों को जहाँ पर अपनाया जाता है वहीं पर जो स्कीम्स हैं उनका क्रिटिकल रिव्यू किया जाता है। क्यों? क्योंकि उन स्कीम्स की पिछले सालों में किस प्रकार के उनकी जो उपलब्धियाँ रही हैं उसके आधार पर उन्हें आगे स्वीकार किया जाए या ना किया जाए, इस बात पर भी ध्यान दे रहता है। ज़ीरो बेस budgeting की जो एक और विशेषता है वह विशेषता है कि इसमें इस बात पर बल दिया जाता है कि जो लाइन स्टाफ है, लाइन स्टाफ जो budget की प्रणाली को नियंत्रित लागू करने वाला जो पर्सनल होते हैं उनको किस प्रकार से जो budget निर्माण है उनमें उनकी सहभागिता ली जाए, क्योंकि जो budget निर्माण का कार्य कार्य है वो इस दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो जाता है कि उनमें उन सभी का जो budget निर्माण करते हैं उनका जो हैं, उनकी तो भूमिका होती ही होती है, लेकिन जिन्हें फील्ड में लागू करना है उनका भी पार्टिसिपेशन यहाँ पर होना चाहिए। तो निश्चित रूप से उसका जो लाभ है वो और या उसकी उपयोगिता है वो और अधिक हो जाती है। इस ज़ीरो बेस budgeting के माध्यम से जो पुराने कार्यक्रम अगर हम कहें या जो इररिलेवेंट हो जाते हैं, जिनकी उपयोगिता कम होती है, जहाँ पर उनकी छटनी हो जाती है, वहीं पर वो प्रोग्राम जिनका परफॉर्मेंस अच्छी होती है और उनका जो आरंभ है उन्हें किया जा सकता है शून्य को मानकर, तो उन कार्यक्रमों को हम कहें इस budget में स्थान मिलता है। यहाँ पर जो प्रस्तावित व्यय होता है उसकी उपादेयता इस बात पर निर्भर करती है कि जो लक्ष्य रखा गया है उसके उसके माध्यम से उसे प्राप्त किया जाना चाहिए। तो जो ज़ीरो बेस्ड budget है, यहाँ पर जहाँ अमेरिका में इसे स्वीकार किया गया था 1972 से ये वहाँ पर रहा था और उसके पश्चात 1979 में संघीय budget को भी ज़ीरो बेस्ड budgeting के आधार पर तैयार किया गया था। इसी प्रकार से भारत में भी 1983 में जो ज़ीरो बेस्ड budget है उसको जो डिपार्टमेंट है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, उस डिपार्टमेंट में पहली बार जो है इस budget को इसके आधार पर अगर हम कहें budget का तैयार किया गया था और जो ज़ीरो ज़ीरो बेस budgeting है उसे भारत में अपनाया गया था। अब हम बात करते हैं जो आउटकम budget है, क्योंकि ये budget का एक ऐसा स्वरूप है जहाँ पर कि परिणाम budget के नाम से जो जाना जाता है और जहाँ पर जो योजना है, जो योजनाएँ बनाई जाती हैं उनके व्यय को परिणाम में बदलने पर बल दिया जाता है। अर्थात जिस योजना के ऊपर जो धन खर्च होता है, जो व्यय होता है, उसको इस बात पर आ, उसका मूल्यांकन किया जाता है कि उससे क्या परिणाम निकलकर सामने आए हैं। तो इस दृष्टिकोण से जो परिणाम budget है, जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट हो जाता है कि यहाँ पर परिणाम आधारित budget तैयार किया जाता है और इसमें जो योजना है, व्यय की योजना है, वो लक्ष्य को ध्यान में रखकर तैयार की जाती है। जो व्यय किस मद पर कितना खर्च किया जाएगा और उस खर्च करने के बाद में जो क्या लक्ष्य, उस खर्च करने से पहले जो लक्ष्य निर्धारित हैं उन लक्ष्यों को किस प्रकार से प्राप्त किया जाएगा, तो इसमें उस पर बल दिया जाता है, जिससे कि जो सरकार की नीतियां हैं उन्हें बेहतर तरीके से budget की जो उससे बेहतर तरीके से क्रियान्वयन किया जा सके, इसमें इस बात पर बल दिया जाता है। इसका जो एक लाभ होता है वो यह होता है कि सरकार को लोगों के प्रति ये जवाबदेह बनाता है और पारदर्शी भी बनाता है। क्यों? क्योंकि जब budget निर्माण का जो है वह आउटपुट से जुड़ा हुआ होगा तो निश्चित रूप से जो आउटपुट आएगा, जो परिणाम निकल कर आएगा, वो जनता को पता चलेगा। सरकार का फोकस जो है वो परिणाम पर रहेगा, तो जनता को के प्रति जवाबदेही भी रहेगी सरकार और इसी के साथ साथ जो पारदर्शिता है उसको भी मेंटेन किया जाएगा। तो इन संदर्भों में जो यह budget है यह महत्वपूर्ण हो जाता है। budget का जो एक और प्रकार है जिसे हम टॉप डाउन budget कहते हैं, यह बेसिकली संयुक्त राज्य अमेरिका में आरंभ हुआ था 1981 में। 1981 में इस budget का आरंभ हुआ था और अगर हम इसकी बात करें तो इस budget को या जो budget का ये स्वरूप है ये औरों से किस प्रकार भिन्न है, यह इन संदर्भों में भिन्न है जहाँ पर कि इस प्रकार के budget में जो performance budget है उसको भी, इसी के साथ साथ जो पीपीबीएस है उस budget के भी, zero base budget के भी जो मूल तत्व हैं उन तत्वों का समावेश इस प्रकार के budget में किया जाता है। तो यह budget इस दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है क्योंकि जहाँ पर ये परफॉर्मेंस की भी बात करता है, ये zero base budgeting की भी बात करता है, यह प्रोग्रामिंग की बात करता है, प्लानिंग की बात करता है, तो ये जो budget है ये इन संदर्भों में महत्वपूर्ण हो जाता है। इसमें जो एक और महत्वपूर्ण चीज़ होती है कि जो मेथड ऑफ एलोकेशन होता है रेवेन्यूज़ का, जो विभिन्न एजेंसीज को दिया जाता है, मंत्रालयों को दिया जाता है, विभागों को दिया जाता है, तो उसमें जो महत्वपूर्ण भूमिका होती है जो chief executive of the government है वो उसकी होती है। अर्थात किस प्रकार से किन किन मदों में किन किन विभागों को और मंत्रालयों को जो आ, हम कहें budget है, जो धनराशि दी जानी है, वह उस चीफ एग्जीक्यूटिव के ऊपर निर्भर करती है कि किस प्रकार से धन का जो वितरण है वो किया जाना है। budget का जो एक नए स्वरूप की जो हम बात करें वह है gender budgeting के नाम से। इस gender budgeting को अगर हम कहें, इसे जेंडर सेंसिटिव budgeting के नाम से भी जाना जाता है कि जहाँ पर जो महिलाएँ हैं उनको ध्यान में रखकर budget में प्रावधान किए जाते हैं। हम इस बात को या हम कहें यह तथ्य से स्पष्ट है कि न केवल भारत में बल्कि विश्व के अन्य देशों में भी जो महिलाएँ हैं लगभग कम ज़्यादा है एक दो परसेंट का, लेकिन लगभग आधी जनसंख्या का वो प्रतिनिधित्व करती हैं। लेकिन अभी भी जो यह आधी जनसंख्या है, उस आधी जनसंख्या की जब विकास की बात आती है, उनके कल्याण की बात आती है, उनके सशक्तिकरण की बात आती है, तो अभी भी वह जो समाज का दूसरा वर्ग है उससे कहीं पीछे नजर आती हैं। चाहे वो आ, हम कहें राजनीतिक क्षेत्र है, सामाजिक क्षेत्र है या आर्थिक क्षेत्र है, वह अभी पुरुषों से बहुत पीछे नज़र आती हैं और वर्ल्ड लेवल पर जो आ, इसके डाटा हैं वो उसे स्पष्ट रूप से दिखलाते हैं।
तो अब उन महिलाओं को किस प्रकार से सशक्त किया जाए, उनकी जो भूमिका है उसको सुनिश्चित किया जाए, उनके लिए कौन से सरकार के द्वारा इस प्रकार के कार्यक्रम चलाए जाएँ, नीतियाँ बनाई जाएँ, किस प्रकार के जो व्यवस्थापन हैं उनको व्यवस्थापिका के द्वारा पास किया जाए, जिससे कि जो यह आधी जनसंख्या है उस आधी जनसंख्या की जो सहभागिता है वो बाकी सारे जो क्षेत्र हैं उनमें सुनिश्चित हो सके। इसलिए gender budgeting का जो कॉन्सेप्ट है उस अवधारणा को मूर्त रूप देने के लिए देशों के द्वारा प्रयास किया जा रहा है। इसमें जो इसका आरंभ था 1995 में जो वर्ल्ड वीमेन कॉन्फ्रेंस थी, वहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को पहली बार इस पर बल दिया गया था कि भी जो भी ये जो लिंग आधारित budget है उसके प्रस्तावों को लागू करने के पर एक सहमति बनी थी। सहमति अर्थात कि जो budget तैयार हो उन budget में महिलाओं के लिए जो है विशेष प्रावधान किए जाएं जिससे कि जो उनका विकास है और उनकी भूमिका है उसको भी सुनिश्चित किया जा सके। gender budgeting का अर्थ यह कदापि नहीं है कि किसी वर्ग विशेष के लिए या किसी जेंडर के लिए budget का निर्माण करना है, बल्कि इसका जो अर्थ है वह है कि gender budgeting के लिए जो समाज का एक बड़ा वर्ग है या जो आधी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती हैं उनके लिए इस प्रकार के प्रावधान किए जाएं जिससे कि उन प्रावधानों को लागू करते हुए महिलाओं का विकास भी संभव हो सके, उनकी भी सहभागिता सुनिश्चित हो सके। तो इस प्रकार से तो gender budgeting है, अब आ, हम देखते हैं कि बहुत सारे देशों में इसको अपनाया जा रहा है और जो budget का एक बड़ा हिस्सा होता है वह इस इन प्रकार के कार्यक्रमों के लिए निर्धारित होता है, चाहे वो उनकी शिक्षा को लेकर है, उनके लिए जो राजनीतिक आधार पर जो रिजर्वेशन की यदि हम बात करें, इसी के साथ साथ सामाजिक रूप से किस प्रकार से जो उनकी स्थिति है उसको बेहतर बनाया जा सकता है, आर्थिक विकास के लिए कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए जा सकते हैं, तो इस पर जो budget में प्रावधान है वो किए जा किए जाते हैं या उन पर बल दिया जाता है। और विशेषकर जो महिलाओं से जुड़े हुए विभाग होते हैं, जो मंत्रालय होते हैं, उनके लिए budget की एक धनराशि जो है वह महिलाओं के लिए अलग अलग से सुरक्षित की जाती है। तो इस प्रकार से जो budget के विभिन्न स्वरूप रहे हैं, जो हमने देखा है कि 18वीं शताब्दी से वर्तमान तक जो budget का स्वरूप है उसमें परिवर्तन होता रहा है। निश्चित रूप से परिवर्तन प्रकृति का नियम है और जब ये परिवर्तन विकास के लिए अपनाए जाते हैं तो निश्चित रूप से उसके सकारात्मक परिणाम निकल कर आते हैं। क्योंकि जो 18वीं और 19वीं शताब्दी है वहाँ पर राज्य के जो कार्य हैं वो नियामकीय कार्यों तक सीमित है, उसके कार्य सीमित हैं, कार्य क्षेत्र छोटा है और कुछ विशेष कार्यों तक सीमित है। परंतु जैसे जैसे औद्योगिकरण हुआ है, राज्यों के कार्यों के स्वरूप में परिवर्तन आया है, कल्याणकारी राज्य का उदय हुआ है और वहीं पर जो budget है उसके स्वरूप में भी स्पष्ट परिवर्तन होता रहा है। तो जो जर्नी लाइन आइटम budget से आरंभ हुई थी, performance budget की अगर हम बात करें, पीपीबीएस की हम बात करें, इसी के साथ साथ zero base budgeting की बात करें और जो अब gender budgeting के ऊपर जो बल दिया जा रहा है, उसका उद्देश्य यही है कि किस प्रकार से जो budget तैयार किया जाए उसका जो लक्ष्य है, उसके पीछे जो उद्देश्य रखे गए हैं उनको अधिक से अधिक मात्रा में अगर हम देखें या गुणात्मक रूप से हमें देखें, उन्हें प्राप्त किया जा सके। तो इसलिए जो budget का स्वरूप है उसमें निरंतर परिवर्तन होता रहा है। इसी के साथ आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।